अनौपचारिक पत्र। इसको अपन पर्सनल लेटर भी कह देते हैं। आपके दोनों नाम ध्यान में होने चाहिए और पर्सनल लेटर को व्यक्तिगत पत्र भी कहते हैं, क्योंकि ये अपने खास आदमी को लिखा जाता है जिससे आपका नज़दीकी संबंध रिलेशंस हो रहा है, नज़दीकी आदमी को लिखते हो। दूसरे नंबर पे आज अपन इसको रीड करेंगे, पर मैं काइंड्स ऑफ लेटर तीनों प्रकार आपको बता रहा हूँ। दूसरे नंबर पे होता है फॉर्मल लेटर। इसमें कई तरीके के आते हैं जिनके अपने अपने पैटर्न होते हैं, तरीके होते हैं। इनफॉर्मल तो आप कैसे भी एक सिंपल वे में लिख देते हो, उसके भी खैर नॉर्म्स तो है। इसमें लेटर टू एडिटर भी इसी में आता है, letter to complaints, letter for inquiry वाले, letter to request, an application for job जो रिज्यूम बना के अपन एक लेटर तैयार करते हैं, और प्रिंसिपल हेडमास्टर की एप्लीकेशन भी इसी में आती है दोस्तों। इसको अपन डिटेल्स में बाद में देखेंगे, खाली एक बताया। और एक ईमेल और है आज आजकल आपके, ईमेल यानी होता है इलेक्ट्रॉनिक मेल, जो आप नेट पे इससे सब जुड़े हो, कंप्यूटर से, लैपटॉप से, फ़ोनों से, तुरंत उसी में क्लिक कर दिया जाता है। दोस्तों एक समझने की बात समझें आप, इन तीनों में से कोई से भी दो आएंगे, इनफॉर्मल लेटर या ईमेल आ सकती है, या फॉर्मल लेटर और ईमेल आ सकती है। ईमेल तो आनी आनी है, तो ईमेल को तो आपको सीखना ही है सीरियसली। और इन दोनों में से एक आएगा, अथवा में एक के अथवा में एक, इनफॉर्मल और ईमेल ज़्यादा आती है। तो मैं सबसे पहले इनफॉर्मल लेटर को आपको दोस्तों रीड करा रहा हूँ। अब आप ध्यान से देखें, अनौपचारिक पत्र इसको लिखा गया है, यानी कि इसकी कोई ऐसे फिक्स रूल्स एंड रेगुलेशन नहीं होते जैसे वैवाहिक कार्ड में छपते हैं ना कि भाई यहाँ पे गणेश जी की तस्वीर होगी, वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि संप्रभु, फिर आपके नीचे दिया जाता है कि श्री श्रीमती और श्रीमान अपने सुपुत्र श्री इसका, फिर नीचे एज पर प्रोग्राम होता है, इधर वेन्यू होता है, इधर उत्तराकांक्षी होता है, इधर स्वागत हेतु आतुर होता है। वो चीज़ें इसमें फिक्स फॉर्मेट नहीं है, एक जनरली सिंपली लेटर तैयार किया जाता है। लेकिन अब आज के पैटर्न में किसी ज़माने में इस लिखने वाले का एड्रेस तीन या दो लाइनों में, मिनिमम तीन लाइन और मैक्सिमम दो लाइनों में, जो आपके कॉपी है इसके बाएं पार्ट से चालू होगी, सारा सब कुछ बाएं पार्ट से चालू होता है। एक टाइम था कि अपन इन तीन लाइनों को पहले यहाँ लिखा करते थे, लेकिन समय बदला और समय के साथ वर्तमान में क्या चल रहा है वो अपडेट अपन को ये यहाँ से, जैसे मान लो thirty one Raghunathpuri second opposite airport Sanganer. Generally कई लोग इसको दो लाइनों में भी इस एड्रेस को ख़त्म कर लेते हैं, अपोजिट एयरपोर्ट की जगह मैं सांगानेर भी लिख सकता था। पहले कॉलोनी आएगी, उसमें मकान नंबर, फिर कॉलोनी की नाम आएगा आपका, कॉलोनी का नेम और अपोजिट एयरपोर्ट सांगानेर। ये मैंने एरो लगा के एक लाइन छोड़ दी है, इसका मतलब आपको भी एक लाइन छोड़नी है। फिर डेट आएगी, डेट को सिंपली दोस्तों आपको यही पैटर्न होगा इंग्लिश में। जनरली आप जो डेट लिख देते हो जैसे तेईस दस बीस, ये हिंदी में तो सही है पर इंग्लिश में गलत है दोस्तों। ये या फिर जनरली कई लोग क्या लिखते हैं इसको तेईस दस दो हज़ार बीस। ये इंग्लिश के नज़रिए से गलत है। इसमें आपके इंग्लिश के दो तरीके कौन से हो सकते हैं? इंग्लिश के दो तरीके होते हैं दोस्तों। जैसे पहला तो होता है कि तेईस तारीख अक्टूबर का महीना सब जानते हैं, कहने की ज़रूरत नहीं कि दसवां महीना होता है, सेल्फ अंडरस्टैंड। गिनोगे जनवरी फरवरी मार्च से गिनते आओगे अक्टूबर दसवें नंबर पे आता है और 2020। या इसी चीज़ को आप ऐसे भी लिख सकते हो, ये भी सही है कि अक्टूबर पहले आ जाए फिर तेईस आ जाए, महीना पहले आ रहा है इसमें बस, और 2020। पर ज़्यादा अच्छा अट्रैक्टिव और लिखने में समझने में ये है तो ऊपर वाला तरीका ही लिखना है, तेईस अक्टूबर 2020। इंग्लिश में जहाँ जहाँ कहीं भी ज़रूरत पड़ती है अपन को, रिपोर्ट हो, आर्टिकल हो, एडिटर लेटर हो, सब में इसी तरीके से यही पैटर्न चलेगा तारीख का आपका। एक लाइन छोड़ना है, <clears throat> उसके बाद आपको my dear जो आपका अनुमोदन संबोधन शब्द है वो आएगा। हिंदी में तो बड़ों के लिए आदरणीय और पूजनीय होता है दोस्तों, पर इंग्लिश में और छोटों के लिए हिंदी में होता है प्रिय, पर इंग्लिश में एक ही वर्ड होता है, बड़ा हो छोटा हो, my dear. अब आगे फादर है तो फादर लगा लो, अंकल है तो अंकल लगा लो, ब्रदर है तो ब्रदर, सिस्टर है तो सिस्टर, और दोस्त my friend है तो my dear friend लिख लो। और फ्रेंड का अगर इनकेस नाम दिया हुआ है जैसे my dear Raju, my dear Ramesh, my dear Rohit, तो नाम भी लिख सकते हो इस डेट के लिए। उसके बाद फिर एक लाइन छोड़नी है, जहाँ जहाँ मैंने एरो लगा रखा है वहाँ आपको एक लाइन छोड़नी पड़ेगी। ये रूल्स एंड रेगुलेशन में है। और जो अपन प्रश्नोत्तरों की जो ये लाइनिंग है इससे बिल्कुल टच करते हुए लिखेंगे। आज के रूल्स रेगुलेशन में है, पाँच नंबर फ्री में कोई नहीं देगा, आपका लिखने का पैटर्न सॉलिड होना चाहिए दोस्तों। अब यहाँ से आपका पत्र का मुख्य भाग है जो चालू हो रहा है। देखो दोस्तों, आप हर पत्र में ये लैंग्वेज काम में ले सकते हो, एक कॉमन लैंग्वेज है I am hell. Hindi में तो कोई भी अच्छा लिख सकता है, हिंदी में लिखते हो ना मैं कुशल मंगल हूँ, ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि आप भी वहाँ कुशल मंगल होंगे। अगर यही लैंग्वेज आपने इंग्लिश में लिख दी तो एग्जामिनर पे एक अच्छा इफेक्ट जाएगा, वो सोचेगा यार बच्चे ने कलम तोड़ दी। कलम तोड़ना एक मुहावरा है, यानी बहुत अच्छा लिखा है, अपनी उम्र से बाहर लिखा है। I am hell, मैं यहाँ कुशल हूँ, हर्टी मंगल हूँ, ईयर यानी यहाँ। I wish मेरी इच्छा है, you the same, तुम भी बिल्कुल मेरी जितना सेम यानी मेरी जैसे होंगे। कहाँ पर? ओवर there, जहाँ रह रहे हो। I received, मैंने प्राप्त किया, your loving letter, तुम्हारा स्नेह भरा पत्र। लविंग से तात्पर्य स्नेह से है दोस्तों। यस्टरडे, कल प्राप्त किया। ये भी सब में आ सकता है, ये सेंटेंस भी। I am very happy to read it, इसको I am very happy to glad, I am very happy की जगह ग्लेड भी लिख सकते हो टू रीड it. It पत्र के लिए आया, मैं इसे पढ़कर बड़ा प्रसन्न हुआ। Thanks for your letter, यहाँ तक सब में आ जाएगा आपका। Is that clear? यहाँ तक सब में आना है। ये तीन लाइनें इसकी आपकी कॉपी में भी काफ़ी मदद करेगी, तो ये सब के लिए सीखना और, और आज मैंने एक सबसे सरल लेटर तैयार किया है। वैसे तुम्हारे एक सलाह पत्र आएगा, तुम्हारे एक मान लो एजुकेशनल या हिस्टोरिकल टूर में जाने के लिए पिताजी स्वीकृति वाला आ सकता है तुम्हारे, और तुम्हारे एनुअल फंक्शन का, एनुअल फंक्शन का वर्णन करा सकता है, छोटे भाई को सलाह पत्र हेल्थ के लिए या स्टडी के लिए, और जैसे मित्र को अपनी बहन की शादी में बुलाने के लिए या बर्थडे पार्टी में बुलाने वाला आ सकता है। लेकिन यहाँ मैंने एक सिंपली लेटर से चालू किया है, my studies is going very well, पिताजी से पैसे मंगाने वाले लेटर से। My studies is going very well, मेरी पढ़ाई अच्छी चल रही है। You need not worried about it, तुम्हें इसके बारे में चिंतित होने की ज़रूरत नहीं है। But my exams are running, मेरी परीक्षाएँ लेकिन प्रारंभ है, क्योंकि जब हाफ ईयरली में अगर आप लिखते हो तो भी जारी रहना बताओगे और एनुअल एग्जाम वार्षिक में लिखोगे तो भी। So I want to buy some books and other study material, इसलिए मुझे कुछ स्पेशल बुक्स की नोट्स वगैरह हो गए, जैसे अदर स्टडी मटेरियल में आपकी पेन वगैरह हो जाते हैं, ज्योमेट्री बॉक्स हो जाता है, चार्ट वगैरह हो जाता है, वन वीक सीरीज हो जाती है, कुछ भी मटेरियल। यहाँ मैं एक सेंटेंस लिखना दोस्तों भूल गया, इसको मैं यहाँ, यहाँ आगे लिख देता हूँ, प्लीज़, सो प्लीज़, इसलिए सेंड मी वन थाउजेंड या जितने उसमें बताए जाते हैं, one thousand, so please send me one thousand rupees by money order as early, जितनी जल्दी संभव हो सके उतनी जल्दी। ये पैसे मंगवाने के लिए अपन ने एक पत्र तैयार किया है। So please send me one thousand rupees by money order as early. इसके बाद एक लाइन छोड़ेंगे और लास्ट में courtesy word, pay my best regard to you, पिताजी से कह रहे हैं आपको मेरा चरण स्पर्श, एंड डियर मदर, माताजी को। अगर यहाँ अंकल हो तो फिर pay my best regard to you and dear aunt, according to situation काम करेगा। अगर यहाँ कोई फ्रेंड हो तो फिर क्या होगा दोस्तों, pay my best regard to your parents, उसके मा-, दोस्त के माता पिता को डोक दोगे, उसको नहीं दोगे आप। Loving younger brother and sister, ये सब जगह होते हैं। लव टू बेबी भी कह सकते हैं, लव टू चिल्ड्रन भी कह सकते हैं इस सेंटेंस की जगह। छोटे बहन भाई सब जगह होते हैं, उसके लिए मैंने लिखा है loving younger brothers and sisters. अब your loving सन भी यहाँ करेक्ट है और यहाँ योवर्स अफेक्शनेटली भी आ सकता है। Is that clear? जो प्रश्न पत्र में नाम दिया है वो नाम आपको यहाँ लिखना है। ये एड्रेस के लिए भी मैं आपको ये बोलूँगा, इस एड्रेस के लिए भी अगर प्रश्न पत्र में प्रॉपर आपको कोई एड्रेस और नाम दिया हुआ तो वो ही प्रश्न पत्र का नाम और एड्रेस आपको यहाँ काम में लेना है, या लिखने वाले का एड्रेस आएगा जो पत्र तैयार कर रहा है।
और उसका नाम हमेशा नीचे आता है। जीवन में एप्लीकेशन भी लिखते हो तो ऊपर टू लिखकर द प्रिंसिपल से चालू होता है, नाम हमेशा प्रार्थी की जगह लास्ट में आता है, एप्लीकेंट के नाम लास्ट में आता है। Is that clear? तो प्रश्न पत्र में कोई अगर एड्रेस और नाम क्लियर है तो वही एड्रेस और वही नाम लास्ट में यूज करना है। अगर नहीं दिया हुआ तो इन the case आप अपना नाम भी लिख सकते हो या एग्जामिनेशन हॉल सांगानेर लिख कर भी चालू कर सकते हो दोस्तों। Is that clear? ये सेंटेंस गलती से यहाँ रह गया था लिखना, मैंने इस सेंटेंस को यहाँ इसलिए नहीं लग-, लिखा क्योंकि यहाँ एक लाइन छोड़नी पड़ेगी आपको। Is that clear? उसके बाद ही ये छोड़ के ये कट से सब वर्ड आते हैं, डेढ़ एक डेढ़ लाइन के होते हैं कि pay my best regard to you and dear mother, dear uncle, जो भी है उससे संबंधित, और फिर इस तरीके से। अब यहाँ समझने की एक चीज़ और है कि अगर आप अपने ब्लड रिलेशन को संबंधी को पत्र लिख रहे हो तो योर्स अफेक्शनेटली आएगा, मित्र को लिख रहे हो तो योर्स सिंसियरली आएगा, प्रधानाचार्य को लिख रहे हो तो योर्स ओबिडेंटली आएगा, अधिकारी को लिखते हो तो लास्ट में हमेशा यहाँ योर्स फेथफुली आता है, और एडिटर जिसे अपन संपादक भी कहते हैं उसको लिख रहे हो तो योर्स ट्रूली आएगा। Is that clear? ये अलग अलग अकॉर्डिंग टू पोस्ट के अकॉर्डिंग ये शब्द हैं, इनको आपको अलग से याद करना है। Go at best of luck. कितनी देर का बना?